Tableau के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि डेटा के ऊपर फिल्टर्स कैसे लगाने हैं और डेटा को सिलेक्ट कैसे करना है and then we will move towards sheet. मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और tableau के इस, इस कोर्स के अंदर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ, तुम सीख रहे हो ना, पक्की गल है। सी you now. अच्छा जी, यहाँ पे हम जा रहे हैं, ये हमारा टाइटैनिक का डेटा जो हमने पहले ही लोड किया पिछले लेक्चर्स के अंदर। अब यहाँ पे आपके पास राइट साइड के ऊपर जब आप जाएंगे तो राइट साइड पे आपके पास एक बटन नज़र आ रहा होगा जिसका नाम है फिल्टर्स। ये ये आपके पास फिल्टर्स का एक बटन है। आप इस फिल्टर्स के ऐड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से ऐड का बटन आएगा। मैं ऐड पे दोबारा क्लिक करता हूँ। आपने जिस भी कॉलम का डेटा के ऊपर फिल्टर लगाना है वो आप कॉलम सेलेक्ट कर लेंगे। से फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कि एज पे क्लिक करूँ, ओके करूँ। अब यहाँ पे मेरे पास पूरी रेंज आ गई है। लोएस्ट एज हमारे पास है पॉइंट फोर टू और हाईएस्ट हमारे पास है एटी। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर नल वैल्यूज़ भी ऐड करूँ। नल वैल्यूज़ का मतलब है कि कोई भी खाली वैल्यू, इसके अंदर कोई भी नल वैल्यू नहीं है, so there is nothing wrong there. अब मैं यहाँ से रेंज को सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ पाँच साल तक के बच्चे आएँ, तो मैं यहाँ पे मैक्सिमम जो है पाँच कर दूंगा और मिनिमम मेरी वही रहेगी जो मिनिमम थी। ठीक है, रेंज ऑफ वैल्यूज से हम चेक कर लेते हैं। मैं जैसे इस पे ओके करूंगा तो ये मेरे पास एज की रेंज आ गई है। ठीक है, एक और फिल्टर मैं बना सकता हूं कि मैं सेम किसी एक तरीके से, फॉर एग्जांपल मैं इसी के ऊपर जाता हूं और एट लीस्ट भी बात कर सकते हैं कि मिनिमम कहाँ से स्टार्ट हो, एट मोस्ट का मतलब है हाईएस्ट कहाँ से हो। फिर स्पेशल वैल्यूज़ भी आप निकाल सकते हैं जो पाँच पे तकसीम हो रही हैं, या कोई नल वैल्यूज़ हैं, नॉन नल वैल्यूज़ हैं, या ऑल वैल्यूज़ हैं। So this is how you can actually select the range. मैंने यहाँ पे पाँच साल के बच्चों की रेंज सेलेक्ट कर ली। ठीक है, इसको ओके किया। ओके करने के बाद मैं दोबारा से इसे ओके करता हूँ, मैं जूम आउट करता हूँ। अब आप देखें कि मेरे पास यहाँ पे जो डेटा है वो सिर्फ और सिर्फ 43 यहाँ पे मुझे वैल्यूज़ दे रहा है। ठीक है, और अगर आप चेक करें तो हमारे पास एज के कॉलम के अंदर सिर्फ जो वैल्यूज़ आई हैं वो पाँच तक की आई हैं। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मेरे पास जो वैल्यूज़ हैं ये पाँच तक की हैं। ठीक है, पाँच साल से ज़्यादा की वैल्यूज़ नहीं है यहाँ पे। So this is how you can put any filter. अब मैं ये भी चाहता हूँ इसके साथ साथ मैं जैसे इसको फिल्टर्स को एडिट करता हूँ, यहाँ पे मैं एक और फिल्टर ऐड करता हूँ। एक और फिल्टर ऐड करके मैं कहता हूँ कि इनमें बेस इनमें से भी वो वाले जो ओके करने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ जो मेल बच्चे हैं उनको सिलेक्ट करो। तो जैसे मैं इनको सिलेक्ट करता हूँ, मैं जूम आउट करता हूँ, यहाँ पे देखें कि 43 में से भी 22 बच गई हैं। So these this data is belong to only those kids which who are with male gender. ठीक है, अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये फिल्टर मैंने दो लगा दिए। अब इस तरीके से आप मल्टीपल फिल्टर्स भी यूज़ कर सकते हैं। फिर फिल्टर्स को आप रिमूव भी कर सकते हैं। मैं यहाँ से फिल्टर्स को रिमूव करूँगा, दूसरे को भी रिमूव करूँगा, and now I can select okay. तो मेरे पास टोटल जो रोज़ हैं वो यहाँ पे इनका पूरे का पूरा डेटा जो है मेरे पास आ गया है। ठीक है, and this is how you can actually look into the data set और इसके फिल्टर्स को आप देख सकते हैं।
इसके अलावा मैं यहाँ पे एक और डेटा फिल्टर ऐड करता हूँ, ऐड वाले बटन पे मैं क्लिक करता हूँ, सर्वाइव्ड के कॉलम पे जाता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं या तो वैल्यू ज़ीरो है या वन है, ठीक है। So we have to select zero और वन। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और मैं यहाँ पे ले आता हूँ तो ये वन वैल्यू मेरे पास सेलेक्ट हो गई है। मैं इसको ओके करता हूँ तो ये मेरे पास डेटा सिर्फ उन लोगों का है जो लोग टाइटैनिक के हादसे के बाद सर्वाइव किए थे, ठीक है। So if you look into survived column मेरे पास सिर्फ और सिर्फ वन की वैल्यू आ रही है। इसका दूसरा तरीकाकार क्या है, आप यहाँ से असेंडिंग से डिसेंडिंग भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं फॉर एग्जांपल कहूँ कि मेरे पास वो वाले लोग जिन्होंने, जिनकी एज ज़्यादा है जो बचे हैं, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप देखें कि मेरे पास हाईएस्ट एज जो बचे हैं वो 63 से स्टार्ट हो रही है। तो ये डिसेंडिंग और असेंडिंग ऑर्डर के अंदर आप यहाँ पे क्लिक करके उसको चेंज कर सकते हैं डेटा को। यहाँ पे सिबलिंग स्पाउस आप करने हो तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, पेरेंट चिल्ड्रन देखने हो तो वो, टिकट का डेटा देखना हो तो वो भी। So you can do whatever you want to do based on this these things, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं सेटिंग पे क्लिक करूंगा, I can also do some kind of hidden settings here. मैं यहाँ पे जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ something like this. You can do whatever you want to do here, ठीक है। और इसका एक और काम है, मैं यहाँ से अगर इसको मैं क्लिक करूँगा तो ये कोलैप्स हो जाएगा, which you can actually expand again by clicking here, ठीक है। सो ये कुछ फंक्शनैलिटीज़ हैं जब आप डेटा के, डेटा के ऊपर काम कर रहे होते हैं। एडिट के बटन पे जाके मैं इसको दोबारा से रिमूव कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। And on the left side you have this new union button, और अगर आप इस पर क्लिक करते हैं then you can actually make a union of different data set as well, जो, अ, आप पे डिपेंड करता है अगर आप करना चाहते हैं। अगर आपके पास यहाँ पे दो डेटा सेट्स अवेलेबल हैं, और दो डेटा सेट आप कैसे लेके आएंगे, डेटा में जाके आप यहाँ पे डुप्लीकेट डेटा सोर्स भी ऐड कर सकते हैं, या एक्सपोर्ट डेटा टू सीएसवी भी कर सकते हैं, या आप कुछ और भी कर सकते हैं, join null values, whatever you want to do you can do that, और नया डेटा सोर्स भी लेके आ सकते हैं। लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो आप चेक कर सकेंगे किस तरीके से आप डेटा को ज्वाइन कर सकते हैं, डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स जो एसक्यूएल के अंदर यूज़ होती हैं वो आप लेके आ सकते हैं। For now I am not going that much in details. यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि किस तरीके से आप डेटा को फिल्टर्स के अंदर लेके आते हैं। डेटा के फिल्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि आपने कभी कभार डेटा का एनालिसिस इस तरीके से करना होता है जो आपको फिल्टर्स की मद में डेटा का रिजल्ट देता है। अब वो कैसे करना होता है वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताने वाला हूँ। समझते गई होगे। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख भी रहे हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। See you in the next video.